एक पति ने दो शादियाँ की और फिर जब दूसरी शादी उसकी हो जाती है, दो पत्नियाँ उसके घर में आई थी और उसके पहली शादी से चार बच्चे थे, दूसरी शादी से दो बच्चे थे, टोटल छः बच्चे थे। और फिर यहाँ पर दोस्तों एक दिन घर के पड़ोस में एक पार्क होता है, उसी पार्क की झाड़ियों में उस पति की लाश मिलती है और फिर उसके बाद होता है बहुत बड़ा खुलासा। आखिर क्या हुआ था इस घटना के अंदर, पूरी सच्चाई यहाँ पर जानने वाले हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और तिरछी बात चैनल में आपका स्वागत है। यह घटना Madhya Pradesh ke murena के पुरानी छावनी स्टोन पार्क की है। स्टोन पार्क के अंदर 16 जुलाई 2017 को जब लोग घरों से निकलकर जॉगिंग के लिए, मॉर्निंग वॉक के लिए उस पार्क के अंदर घूमने के लिए आते हैं तो कुछ लोगों की नज़र एक लाश पर पड़ती है जो कि झाड़ियों में पड़ी हुई थी। उस लाश को देखकर वो लोग पहचान भी लेते हैं, लेकिन वह पुलिस को बुलाते हैं। पुलिस आती है, मामले की छानबीन करती है, पूछती है कि यह लाश किसकी है, क्या तुम लोग जानते हो? तो पार्क में घूमने वाले लोग बता देते हैं कि साहब यह तो हलवाई है, पड़ोस में रहता है, इसका नाम है अंगद कठेरे, जिसकी उम्र 40 साल है और यह पड़ोस में इसका घर है। और वहाँ पर पुलिस देखती है तो वहाँ पर शराब की कुछ बोतलें पड़ी हुई थी, कुछ आ, मतलब वहाँ पर खाने पीने की चीज़ें भी पड़ी हुई थी, चाट वगैरह जो चखना वगैरह होता है उसके रैपर पड़े हुए थे। पुलिस उस लाश को काबू में लेती है और फिर उसके घर पर खबर भिजवा दी जाती है। तो वहाँ से उसकी पत्नी, जिसका नाम होता है गीता, वह अपने बच्चों को लेकर रोती रोती उस पार्क में पहुँचती है और चिल्ला रही होती है, रो रही होती है कि मेरे पति को किसने मार दिया। पुलिस उस पत्नी को संभालती है, खड़ा करती है कि आखिर बात क्या है, तुम्हारे पति का क्या किसी के साथ झगड़ा हुआ था या फिर वह रूठ कर रात को बाहर आया था, या कोई भी बात हो हमें बताओ। जो पत्नी गीता होती है वह बताती है कि साहब मैं तो इसकी दूसरी पत्नी हूँ और मुझसे इसका कोई झगड़ा नहीं हुआ था। और यहाँ पर पुलिस को बताया जाता है कि ये अंगद कठेरे, जिसकी उम्र 44 साल है, यह पेशे से हलवाई है, लोगों के घरों में जाकर खाना वगैरह भी बनाता है और खाने के ऑर्डर होते हैं, पार्टियों के ऑर्डर इस पर आते हैं, जन्मदिन के ऑर्डर आते हैं, जन्मदिन की पार्टी के, बहुत सारी ऐसी चीज़ें इनके पास ऑर्डर पे आती हैं और यह हलवाईगिरी करके अपने बच्चों का भरण पोषण कर रहा है। इसकी पहली शादी हुई थी मीरा नाम की एक औरत से और उसकी मौत हो जाती है, उसके चार बच्चे थे। जब उसके चार बच्चे थे तो यह अकेला पड़ जाता है और जो रिश्तेदार होते हैं, यार रिश्तेदार, वह कहते हैं कि चार बच्चे हैं, इनको संभालने के लिए तुम दूसरी शादी कर लो। तो वह दूसरी शादी करता है गीता नाम की औरत से और गीता नाम की औरत के भी दो बच्चे हो जाते हैं। टोटल छः बच्चे हो जाते हैं उनके घर में और हलवाईगिरी करके ये अपना भरण पोषण अपने बच्चों का और अपनी पत्नी का कर रहा होता है। अब गीता कह रही होती है कि ये शाम को मुझसे यही कहकर निकले थे मैं अभी आ रहा हूँ, मुझे कुछ काम है। तो यह घर से निकलता है यह कह करके और फिर उसके बाद इसका फ़ोन भी बंद हो जाता है और यह वापस नहीं आता है। मैं समझती हूँ कि किसी शादी में या किसी ब्याह में, किसी फंक्शन में गए होंगे कोई ऑर्डर वगैरह लेने के लिए या फिर कोई और काम होगा।
अब यहाँ पर दोस्तों पुलिस उस जब पत्नी की तरफ देख रही होती है तो वह थोड़ी सी हड़बड़ाई हुई सी थी, यानी कि बातों के जवाब तो दे रही थी लेकिन थोड़ा सा उसके चेहरे पर अलग ही प्रकार के हाव भाव थे। पुलिस को उस पत्नी गीता के ऊपर ही शक हो जाता है और लाश को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया जाता है। आस पड़ोस के लोगों से पूछताछ की जाती है तो यहाँ पर कुछ लोग ये भी बताते हैं कि इस औरत का चाल चलन ठीक नहीं है साहब। तो गीता के ऊपर पुलिस को पहले से ही शक था, तो गीता के फ़ोन की सीडीआर लोकेशन, कॉल डिटेल्स वगैरह पुलिस निकालने लगती है और यहाँ पर पुलिस को पता चलता है कि गीता के फ़ोन पर रात को एक बजे बंटी नाम के एक युवक का फ़ोन आया था। अब दोस्तों यहाँ पर पुलिस के सामने एक चुनौती होती है कि आखिर कौन यह बंटी है और गीता के पास एक बजे रात को फ़ोन क्यों करेगा। तो यहाँ पर पुलिस एक चाल चलती है, बंटी और गीता को एक साथ बुलाती है और उन दोनों से कहती है कि रात को जो तुम्हारा फ़ोन आया था हमने उसकी सारी रिकॉर्डिंग सुन ली है और तुमने ही ये कांड किया है, तुम साफ साफ बता दो वरना फिर हम तुम्हारे ऊपर जो करेंगे फिर उसके बाद मत कहना। तो यहाँ पर ये दोनों डर जाते हैं और फिर यहाँ पर यह पूरा राज पुलिस के सामने उगल देते हैं। अब यहाँ पर बंटी बताता है कि साहब वह अंगद का पड़ोसी है और अंगद के पड़ोस में रहा करता है और जो अंगद है वह हलवाई है पेशे से, जो उसकी पत्नी है दूसरी वह गीता है, बड़ी सुंदर है, खूबसूरत है। जब हलवाई घर से बाहर चला जाया करता है तो पीछे से वह उसके घर में जाया करता, उसकी पत्नी से बात किया करता, उसको बात करने में अच्छा लगता था। धीरे धीरे वह उसकी पत्नी के ऊपर डोरे डालने लगता है और अंगद हलवाई की पत्नी गीता भी उसके ऊपर डोरे डालने लगती है। दोनों को एक दूसरे से प्यार हो जाता है, एक दूसरे के साथ संबंध बनाने लगते हैं और इधर उधर भी घूमने लगते हैं। जब इस बात की अति ज़्यादा हो जाती है तो पड़ोसियों को पता लगता है। पड़ोसी देखते हैं कि भाई यह जो लड़का है जिसका नाम है बंटी, यह ज़्यादातर अंगद के घर पर क्यों आया करता है। अब पड़ोसियों को शक हो जाता है और पड़ोसी अब अंगद हलवाई से कह देते हैं कि तुम्हारे घर पर यह तुम्हारा पड़ोसी बंटी ज़्यादातर आया करता है, इसका ज़रूर तुम्हारी पत्नी के साथ चक्कर है। अब वह अंगद अपनी पत्नी को धमकाता है और अंगद को भी धमकाता है, उससे कह देता है कि मेरी पत्नी से दूर रहे और मेरे घर में मत आया कर। अब अंगद यहाँ पर बंटी को धमका करके अपने काम पर लग जाता है और समझता है पत्नी समझ जाएगी, लेकिन बंटी कहाँ मानने वाला था और उसकी पत्नी गीता कहाँ मानने वाली थी। ये अभी भी प्रेम प्रसंग में लगे हुए थे और दोनों एक दूसरे के साथ प्यार करते और इसी तरह से रह रहे थे। दूसरी बार अंगद इनको रंगे हाथों पकड़ लेता है एक दिन घर के अंदर आकर के, और अब यह बंटी के ऊपर पिटाई भी लगा देता है, पत्नी के ऊपर भी पिटाई लगा देता है और बंटी को वहाँ से भगा देता है। अब यह ज़्यादातर समय घर पर ही इसका गुजरने लगता है, अपनी पत्नी की रखवाली करने लगता है। अब बंटी का और गीता का मिलना नहीं हो पा रहा था तो ये दोनों फ़ोन पर बात करते हैं चुपके से कि इस पति को रास्ते से हटाना होगा, वरना यह हमारे बीच में कबाब में हड्डी बना रहेगा।
अब गीता और बंटी दोनों प्लानिंग कर लेते हैं और प्लानिंग के तहत जो बंटी होता है वह अंगद के पास फ़ोन करता है और उससे कहता है कि भाई मुझे माफ़ कर दो, मुझसे गलती हो गई और आज हम पार्टी करेंगे, चलेंगे दोनों एक साथ। उससे पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ कि मेरा एक दोस्त है, उसके बेटे का जन्मदिन है और जन्मदिन की पार्टी रखी है, उसका कॉन्ट्रैक्ट मैं आपको दिला देता हूँ, आ जाओ घर से बाहर। शाम के आठ बजे थे, अंगद चला जाता है, उसकी बातों में आकर बाइक पर बैठता है, लेकिन बाइक थोड़ी देर चलाने के बाद ही वहीं पर पार्क होता है और पार्क में वह उतर जाता है जो बंटी होता है और अंगद को भी उतार लेता है और कहता है चलो पहले पार्टी करते हैं, शराब है मेरी मोटरसाइकिल में, उसके बाद चलेंगे। फिर यहाँ पर ये शराब पीते हैं। शराब पीने के बाद दोस्तों अंगद को ज़्यादा शराब पिलाई जाती है और यहाँ पर पार्टी मनाई जाती है पूरी तरह से, चकना वगैरह सारी चीज़ें। और फिर स्टोन पार्क के अंदर ये शराब पी रहे थे झाड़ियों के पास बैठ करके। जो बंटी था वह मोटरसाइकिल में कुल्हाड़ी रख कर ले गया था। जैसे ही अंगद का नशा बढ़ता है तो कुल्हाड़ी से उसके ऊपर वार करने लगता है, उसको वहीं पर जान से मार देता है। उसके बाद वह वहाँ से फरार हो जाता है। दोस्तों एक बजे वह गीता के फ़ोन पर फ़ोन करता है, जानकारी देता है कि मैंने काम तमाम कर दिया है और उसकी लाश उस पार्क के अंदर पड़ी हुई है। गीता खुश होती है और कहती है कि आ जाओ मेरे घर। तो रात को ही बंटी गीता के घर पर जाता है और रात को वह दोनों रात पर संबंध बनाते हैं और सुबह बंटी वहाँ से अपने घर चले जाता है। यह सारा खुलासा पुलिस के सामने हो जाता है। पुलिस बंटी और गीता को पकड़कर जेल में डाल देती है और गीता से यह भी कहती है पुलिस कि दो बच्चे तुम्हारे और चार बच्चे तुम्हारे पति की पहली पत्नी के, वो छह बच्चे, तुमने ये नहीं सोचा कि उन बच्चों का क्या होगा, अब उनका भरण पोषण कौन करेगा। तुम जेल में चली गई और तुम्हारे पति की हत्या तुमने करवा दी, अब बच्चे अनाथ हो गए। तो इस तरह से लोग अपने घरों को तबाह करते हैं दोस्तों। छोटी सी हवस के कारण, सिर्फ अपनी एक पाँच मिनट की भूख के कारण लोग अपने घरों को तबाह कर बैठते हैं और फिर ज़िंदगी भर इसका अंजाम भुगतते हैं और फिर वह रात दिन जेल में पड़े हुए रोते हैं और सोचते हैं कि हमने यह गलत किया था। दोस्तों इस तरह की घटनाएं घरों के अंदर हो जाती हैं, थोड़ा सा सावधान रहें, सतर्क रहें, बाहर के लोगों का प्रवेश घर के अंदर ज़्यादा ना होने दें, सीधी बात तो यही है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो इसको शेयर ज़रूर कर दिया करें और अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें। जय हिंद, जय भारत।